हलो फ्रेंट्स मैं हूँ आर्ती और आप सभी को स्वागत है डिजिटल कुकिंग में आज मैं बनाने जा रही हूँ भर्मा मिर्च की सबजी तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सेर इन सब्सक्राइब करिएगा और वैल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो चलो सुरू करते हैं यहां पर भर्मा मिर्च बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम तक अचार वाली ग्रीन मिर्च ली हैं उनको अच्छे से दुनके साफ कर लिया है तो अब हम क्या करते हैं इनको मिर्च को हम इस तरीके से चीर लेते हैं बीच से इनको अगर यहाँ पे आपको चाहिए तो अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद ना हो तो जिसके जो अंदर के बीज है उनको आप निकाल सकते हैं लेकिन मैं इनको नहीं निकालूंगी क्यों मुझे थोड़ा सा तीखा ही पसंद होता है तो हम इस तरीके से सारी मिर्च में इस तरीके से कट लगा लेते हैं इसी तरीके से हम सारी मिर्च को अच्छे से कट लगा लेंगे यहाँ पे हमने अपनी मिर्च में कट लगा के चीर के रख लिया है तो हम इसकी स्टफिंग बना लेते हैं तो गैस पे हमने एक पैन को रख दिया इसको हलका सा गरम हो जाने देते हैं और अब यहाँ पे मैंने एक कटूरी तक मुख़ली के दाने लिए इनको हम हलका सा रोस कर लेंगे तो गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ पे लो रखा हुआ है लो गैस पे इनको हलके से रोस कर लेंगे जिससे की हम निन्य ठंडा हो जाने के बाद हम इनके छिलके निकाल लेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारी मुख़ली रोस्ट हो चुकी है तो इनको हमें एक प्लेट में निकाल लेते हैं और उसी पैन में मैंने आधा कटूरी तक बेसन लिया इसको भी हम भून लेंगे तो बेसन को भून लेंगे लिए हम गैस को लो ही रखेंगे क्योंकि तेज गैस पे यह जल्दी से जल जाएगा और अच्छे से भूनाएगा नहीं तो हम इसे लोग गैस पे ही से भून लेंगे जब इसमें च्छी सी खुस्वू आने लगे तो हम गैस को बंद कर देंगे तो यहां पे हमारा वेसन भून चुका इसको भी एक प्लेट में निकाल लेते हैं और जो मैंने इसके लिए उनको डाल देते और अब यहां पे हम सुखे मिसाले मिला देते तो आदा चमच तक मैंने हल्दी पाउडर लिया है और एक चमच तक मैं लाल मिश पाउडर ले रही हूँ एक चमच तक मैं धनिया पाउडर ले रही हूँ एक चमश तक हम नमक लेंगे और आदा चमश मैं गरम असाला ले रही हूँ आपे और दो चमश मैं इसमें अमचुर पाउडर ले रही हूँ आप इसकी जगह पे नीबू का रस्पी यूज़ कर सकते हैं सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं यहां पे आप चाहें तो सौफ और जो चार का थोड़ा सा मसाला तो उसको भी आड़ कर सकते हैं अब इसमें मैं दो से तीन चमश तक रिफाइन डॉल यूज़ कर रही हूँ उसको मिक्स कर देते हैं अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसमें मैं दो या से तीन चमर्ज तक हलका सा पानी एड़ करके इसको अच्छे से मिक्स करके ले लेती हूं इस तरीके से हमारी स्टफिंग बन गई है तो अब इनको हम चलो मिर्च में भार लेते हैं इस तरीके से हम सारी स्टफिंग को मिर्च में अंदर फिल कर देंगे हम इस तरीके से मिर्च को अच्छे से मसाले से फिल कर देंगे इसमें जो मैंने रेट चिली पाउडर डाला था मैं मुझे थोड़ा सा तीखा पसंदे क्योंकि इस मिर्च में ज्यादा तीखापन नहीं होता है और यह ज्यादा तीखी नहीं होती तो इसलिए मैंने लाल मिर्च पाउडर यूज किया था अगर आपको नहीं पसंद है तो आप उसको इसकिप भी कर सकते हैं आ मिंसालु में फिल कर लें यह अच्छी बहुत खाने में अच्छी होती हैं और इस तरीके से आप इने फिलकर के रखिए और फ्राय के आप worsh democrat रख सकती है। तो यह हमारी निर्चे से फिल हो चुकी है नो चला हम इनको अब अच्छे से ऐसे फ्राइ कर लेती है. तो फ्राई करने के लिए मैंने गैस पे एक पैंड को रख दिया है पैंड को थोड़ा सा गरम हो जाने देते हैं अब इसमें मैंने दो चम्मज तक रिफाइंड आयल यूज किया आप चाहें सरसो का तेल जो भी वेजिटेविल आयल है उसको आप यूज कर सकते हैं तेल को थो और दिय्से कर देते हैं अब यहां पर मैं आदा चूटे चम्मज तक इसमें उसमें हूंग करेंग कि कुछ कि कोई भी हरी सब्जी अगर हम डालते हैं तो इसे पहले अगर थोड़ी सी हल्दी आड़ कर देती हैं तो सब्जी का कलर चेंज नहीं होता वह ग्रीन ही बना रहता है इस तरीके से हम अब क्या करेंगे सारी अपनी जो हर मिर्च है उनको इसमें अच्छे से डाल दे रहे हैं गैस की फिल्म को हम लूडम मीडियम ही रखेंगे लो मीडियम गैस पर अच्छे से इनको हम फ्राइ करेंगे तो यहां पे हम ढगकन बंद कर दे रहे हैं और बीच बीच में हम क्या करेंगे इन मिर्च को पलटते जाएंगे जिससे की यह चारो तरफ से अच्छे से सिख जाएं तो इस तरीके से हम सारी मिर्च को पलट देंगे गैस की फ्लेम को ज्यादा तेज नहीं रखना अदरवाइज यह सिखेंगी नहीं जल जाएंगे तो इस तरीके से हम गैस की फ्लेम को लो मीडेम ही रखेंगे और अच्छे से पलट के इनको चारो तरफ से हम सेख लेंगे तो हमने एक तरफ से पलट दिया है इनको तो हम ढकन बंद करके थोड़ा साइदा से भी सिखने देती हैं और अब हम इने फिर से पलट के दूसरी तरफ से भी इने सेख ले रहे है तो इसी तरफ से अब पलटते रहना और चारो तरफ से इनको अच्छे से प्राई कर लेना ह इस तरीके से बना के आप एक अपते तक इनको रख भी सकते हैं यह खराब नहीं होती है यहां पर देखे हमारी सारी मिर्च अच्छे से भून चुकी है और देखने में देखे कितनी अच्छी लग रही है मस्च माने खाने में भी बहुत अच्छी लगती है तो आब हम उनको एक प्लेक में निकाल लेते हैं यह देखिए हमारी भर्मा मिर्स्त बनकर तयार हो चुकी है आप इन्हें ऐसे ही पराठा ये रुटी के साथ खाएंगे तो भी बहुत अच्छी लगती है ये तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चानल को लाइक से और सब्सक्राइब करिएगा और बैल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो चलो मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए गुड़ वाई